Hey guys, तो कैसे हैं आप लोग? Welcome to another video from Warrior Gaming. तो यार इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं week three season seven royal pass missions के बारे में। इसमें हम बात करेंगे जिन्होंने रॉयल पास लिया है उनके मिशंस के लिए भी एंड जिन्होंने नहीं लिया है उनके मिशंस के बारे में भी। तो यार मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम्हें मिशंस किस तरह से करने हैं एंड ईजीली किस तरह से आप जल्दी कर सकते हैं उनको। तो यार वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहता हूँ कि सब्सक्राइब करना चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करा, क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए ऐसे ही वीडियोस डेली बेसिस पे लेके आता रहता है। एंड यार उसके अलावा बेल आइकन जरूर दबाना ताकि तुम्हें सारे नोटिफिकेशन मेरी वीडियोस के एकदम टाइम पे मिल सके। तो यार आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अभी वीक थ्री के मिशंस कहाँ से आ गए हैं, अभी तो वीक टू शुरू हुआ है एंड वीक थ्री के मिशंस की वीडियो क्यों बन रही है। तो यार पहले बता दूँ आप लोगों को कि अगर आपने ईजी पास लिया हुआ है, ईजी मिशन लाइसेंस पास अगर आपने खरीदा हुआ है, तो वीक थ्री के मिशन आपके वीक टू में ही अनलॉक हो जाते हैं एंड वीक फोर के मिशन आपके वीक थ्री में अनलॉक हो जाते हैं। तो इस तरह से वो वर्क करता है। उसके अलावा गाइज अगर आपने नहीं भी लिया है easy pass, easy mission royal pass, easy mission licence pass, तो भी यार आपके लिए वीडियो बहुत फ़ायदेमंद है, because आपको ये पता लग जाएगा कि वीक थ्री में कौन से मिशन आने वाले हैं एंड आप उसी तरह से अपना वीक थ्री शुरू करेंगे। उसी तरह से आपको जाकर उनको चेक नहीं करना पड़ेगा, आपको फिर से वीडियो देखना पड़ेगा। आप अभी वीडियो देख सकते हैं एंड अगली बार जाकर आप उनको आराम से कर सकते हैं। तो चलिए यार चलते हैं अपने मिशन सेक्शन में, चलते हैं अपने आरपी सेक्शन में एंड वहाँ पे हम आ गए हैं वीक थ्री पे। तो वीक थ्री में पहला मिशन आप देख सकते हैं गाइस। सबसे पहले हम बात करेंगे जिन्होंने रॉयल पास खरीद रहा हुआ है। तो यार use the bunny dance emote in school area R P rank reward. तो यार बनी डांस इमोट आपको यूज़ करना है स्कूल एरिया में। पचहत्तर पॉइंट आपको बिल्कुल फ्री मिल रहे हैं उसके लिए। तो ये बहुत सही मिशन है यार, बहुत ईजी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आराम से आगे कर सकते हैं इसको। अगला है यार kill three enemies with O M in any mode. अब आपको ओम लेकर तीन बंदे मारने हैं। अब इन एनी मोड का मतलब बहुत सही है गाइस, आप जाकर इसको खेल सकते हैं स्नाइपर ट्रेनिंग वाले मोड में एंड वहाँ पे जाकर आराम आराम से तीन बंदों को मार सकते हैं। अदरवाइज गाइस अगर आपको क्लासिक मैच में इसको पूरा करना है तो आपको उसमें ड्रॉप हंटिंग करनी पड़ेगी या फिर आपके पास एक फ्लेयर गन होना चाहिए। अगले पे गाइस मैं चलता हूँ। अगला मिशन है carry your teammates for ten thousand metres. अब गाइज इसका मतलब ये है सिंपल कि आप व्हीकल ड्राइव कर रहे होने चाहिए एंड बाकी आपके जो स्क्वाड मेट्स हैं, जो टीममेट्स हैं, वो गाड़ी में बैठे होने चाहिए एंड उसमें गाइज आप कितना डिस्टेंस कवर कर रहे हुए वो इसमें काउंट होगा। अगर मान लीजिए कि आप पैसेंजर सीट में बैठे हैं एंड आपका फ्रेंड ड्राइव कर रहा है तो आपका काउंट नहीं होगा गाइज। तो आपको ड्राइव करना है एंड आपके फ्रेंड्स आपके साथ बैठे होने चाहिए गाड़ी के अंदर, आपके टीममेट्स बैठे होने चाहिए गाड़ी के अंदर। अब उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो टीममेट्स आपके फ्रेंड लिस्ट में है नहीं है, वो रैंडम टीममेट्स भी हो सकते हैं, तो उसमें कोई इशू की बात नहीं है गाइज। अगला मिशन है गाइज, ओके एक और मिशन है गाइज हमारे पास, गेट फाइव एयर ड्रॉप्स। अब ये एयर ड्रॉप्स गाइज आपको लेने हैं। तो गाइज पहली बात तो अगर आप ड्रॉप हंटिंग करते हैं तो आपके लिए बहुत ईजी है पाँच एयर ड्रॉप लेना। अगर आप नहीं करते हैं तो आपको फ्लेयर गन लेना पड़ेगा गाइज। फ्लेयर गन में भी वर्क करेगा ये, फ्लेयर गन वाला ड्रॉप होगा या फिर आपका नॉर्मल ड्रॉप होगा, तो दोनों में वर्क कर जाएगा ये।
अगला मिशन है guys, earn S rating और above three times while in any group with friends in classic mode. तो गाइज अब हमारे मिशन शुरू हो गए हैं वो जिन्होंने रॉयल पास नहीं लिया है, जिनके पास uh, जिनके पास नॉर्मल रॉयल पास है, तो उनके लिए हम बात कर लेते हैं गाइज एंड uh, शुरू करते हैं। तो पहला मिशन है यार हमारा यहाँ पे अर्न एस रेटिंग और above three times while in a group with friends in classic mode. तो यार यहाँ पे कंप्लीटली स्पेसिफाइड है कि आपको क्लासिक मोड में मैच खेलना है एंड आप स्क्वाड में होने चाहिए, आपके पास एक ग्रुप में होने चाहिए। तो गाइस ये वाला मिशन आपका डुओ में या सोलो में पूरा नहीं होगा, आपको स्क्वाड में ही करना पड़ेगा ये वाला मिशन एंड आपको एस रेटिंग और अबव लेना पड़ेगा तीन मैचेस के अंदर गाइज। तो ये भी काफ़ी ईजी है गाइज, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। उसके अलावा यार ये आपका फ्रेंड बोनस मिशन है, तो फ्रेंड बोनस मिशन के अंदर आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा आरपी पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो अगेन ये आपके लिए बेनिफिशियल है, तो इंश्योर करिएगा कि आपके जिन फ्रेंड्स के पास जिन्होंने रॉयल पास खरीदा हुआ है तो उन्हीं को अपने अपने साथ इन मैचेस में खिलाना यार ज़्यादा बेटर रहेगा। अब मान लीजिए अगर आप कैजुअल प्लेयर हैं एंड आप ज़्यादा अच्छा नहीं खेलते हैं, नए प्लेयर हैं, तब भी आपको मिशन पूरा करना है, तो यार सबसे ईजी वे है दूसरे सर्वर में जाके खेल लो एंड ये आपका आराम से पूरा हो जाएगा, कोई इशू नहीं आने वाला आपको। अगले मिशन की मैं बात करता हूँ, kill twenty enemies in Pochinki with M four one six और स्कारल। तो गाइस ये मिशन तो बहुत पुराना है और मतलब हर सीज़न में ये मिशन आता ही आता है। तो ये आपको बस एम फोर वन सिक्स और स्कारल आपको लेना है एंड बीस बंदे आपको मारना है पोचिंकी में। अगर आप नॉर्मल नहीं कर पा रहे, क्लासिक मैच में नहीं कर पा रहे इसको पूरा, तो यार आप जा सकते हैं आराम से आ, किसी और सर्वर में एंड जाकर आप मार सकते हैं बंदों को, बहुत ईजी रहेगा आपके लिए, कोई इशू वाली बात नहीं है। एंड इसमें आपको मिल रहे हैं सौ आर पी पॉइंट, तो काफ़ी ज़रूरी है ये मिशन। अगले मिशन की बात करता हूँ यार, get a frag grenade in twenty matches. अब बीस मैचेस में आपको फ्रैग ग्रेनेड लेना है। अब यहाँ पे स्पेसिफाइड नहीं है कि वो क्लासिक है या आर्केड है, तो कैसे आप आर्केड मैचेस में जाकर जल्दी से जल्दी कर सकते हैं इस मिशन को। ये मिशन आपका आराम से पूरा हो जाएगा, कोई इशू वाली बात नहीं है। अगर आपको जल्दी नहीं है मिशन करने की तो भी आप कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप नॉर्मल मैचेस खेलिए, आपको फ्रैग ग्रेनेड मिलता ही है हर मैच में। अगले मिशन की बात करते हैं। अगला मिशन है land on top of any building in Pochinki three times. तो गाइज अब पोचिंकी में बहुत भीड़ मचने वाली है, जैसे ही फ्राइडे आएगा पोचिंकी में बहुत भीड़ मचेगी। तो अगर आपने ईजी पास लिया हुआ है तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट अगर आपने नहीं लिया हुआ तो फ्राइडे को बहुत दिक्कत होने वाली है आपको। जैसे ही ये लाइव होगा सारे बंदे पोचिंकी में कूदेंगे, तो मैं सजेस्ट करूँगा दूसरे सर्वर में जाके इसको पूरा कर लेना, क्योंकि आपको अगर अगर आपको हॉट ड्रॉप करने की आदत नहीं है, अगर आप रश गेम प्ले नहीं खेलते, अगर आप सेफ खेलते हैं, कैजुअल प्लेयर हैं, तो यार जाकर किसी और सर्वर में ही पोचिंकी पर ड्रॉप करना, अदरवाइज आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अगले पे चलते हैं यार। अगला है recover a total of fifteen hundred health. अब ये मिशन बहुत ईजी है, इसमें कुछ खास नहीं है आपके लिए। तो बेसिकली यार देखो, अगर आपको जल्दी नहीं है इस मिशन को पूरा करने की तो थोड़े बहुत मैच खेलोगे ये पूरा हो जाएगा। बट आपको अगर जल्दी है इस मिशन को पूरा करने की, सबसे बढ़िया तरीका है स्क्वाड में खेलो, अपने टीममेट्स को नॉक करो, वो सारे रिवाइव वो सा, उनको रिवाइव करो, वो सारे हेल्थ लगा लेंगे, नहीं तो आपको वो कर लेंगे नॉक एंड आपको रिवाइव करके आप हेल्थ लगा लो। उसके अलावा आप चलती गाड़ी से कूद सकते हो, साठ से पैंसठ की स्पीड पर अगर आप कूदोगे तो आपकी डेथ नहीं होगी, अगर आपकी हेल्थ फुल है तो। आप साठ पैंसठ की स्पीड से ज़्यादा पे अगर जाओगे, सत्तर पचहत्तर पे जाओगे तो आपकी डेथ हो सकती है। तो इसलिए इंश्योर करना कि साठ से पैंसठ की स्पीड पर अगर आप कूदोगे तो आपकी हेल्थ तो काफ़ी हेल्थ आपकी चली जाएगी, बट आप नॉक नहीं होगे sixty to sixty five kilometre per hour की स्पीड पे। एंड उस स्पीड पे आप आराम से जंप कर करके बार बार अपनी हेल्थ रिकवर कर सकते हो एंड आप इजीली इस मिशन को पूरा कर सकते हो। अगला मिशन है and eliminate eliminate ten players with G thirty six C. तो जी थर्टी सिक्स सी आपको मिलती है सिर्फ विकेंडी मैप में। पिछली बार भी मिशन आया था, पिछली बार ये वीक वन में मिशन आया था। तो ये मिशन आपको विकेंडी में जाकर ही पूरा करना पड़ेगा और कहीं आप इस मिशन को पूरा नहीं कर सकते। तो आपको दस बंदे मारने हैं जी थर्टी सिक्स सी से, तो आप जाकर इसको आराम से विकेंडी में पूरा कर सकते हैं। अगर आपको इशू है नॉर्मल अपने सर्वर में खेलने में तो आप किसी और सर्वर में जाकर खेल सकते हैं एंड इस मिशन को आराम से पूरा कर सकते हैं। तो यार इसी के साथ हमारे सारे मिशन कंप्लीट हो गए हैं वीक थ्री के। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा एंड आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो। तो यार वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करा अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना यार, क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब करो चैनल को, उस लाल वाले बटन को ग्रे कर दो यार। उसके अलावा यार अगर बेल आइकन नहीं दबाया आपने तो बेल आइकन अभी से अभी से अभी दबा दो ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके वीडियो का एंड आप वीडियो देख पाओ टाइम पे। क्योंकि अगर आप बेल आइकन नहीं दबा दो तो यूट्यूब आपको नहीं बताता वीडियो के बारे में एंड शायद आप यूट्यूब सर्फ करते हुए भी आपके पास नहीं आएगा मेरा वीडियो। तो बेल आइकन ज़रूर दबा देना यार। एंड यार दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करो, मेरे चैनल को शेयर करो दोस्तों के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए भाई के चैनल के बारे में एंड यार भाई का चैनल और भी ग्रो कर पाए, अपनी फैमिली और भी बड़ी हो पाए। तो यार thank you so much for watching my video. आप लोगों के सपोर्ट से मोटिवेशन मिलता है नई वीडियो बनाने का। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में।
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my town, I don't know how I'm the prince here, man. All we talk about is checks. Cash.